हमारा छत्तीसगढ़ 18 साल का हो गया है। घर में बच्चा बेटा हो या बेटी, एक साल के होता है तो एक तरीके से हम उसको व्यवहार करते हैं, पांच साल का होता है तो दूसरे तरीके से, बारह तेरह की उम्र का होता है तो तीसरे तरीके से। लेकिन जब 18 साल का होता है तो उसके सपने जाग जाते हैं, उसकी अपेक्षाएं जाग जाती है। वो एक साल से 18 साल की उम्र तक जिस गति से चलता था उस गति से चलने को तैयार नहीं होता है। बचपन में तीन पहिए वाली साइकिल चला करके गर्व अनुभव करने वाला 18 साल का बच्चा तेज गति से चलने वाली बाइक पर दौड़ना चाहता है। ये फर्क होता है और जो फर्क इंसान में होता है वो फर्क मेरे छत्तीसगढ़ राज्य में भी होता है। अब 18 साल की उम्र का छत्तीसगढ़ तेज गति से दौड़ना चाहेगा, नए नए सपनों को लेकर के निकल पड़ेगा, हर संकल्प को पूरा करने के इरादे से काम करेगा। कोई मां-बाप अगर 18 से 23 साल की उम्र में अपने बच्चों को संभालने में विफल जाता है तो जिंदगी भर वो बच्चे उनकी मुसीबत का कारण बन जाते हैं। समझदार मां-बाप 18 से 23 साल की उम्र ऐसी होती है बच्चे की, बहुत संभाल करके मां-बाप उसका लालन पालन करते हैं। मेरे छत्तीसगढ़ के भाइयों बहनों, छत्तीसगढ़ के जीवन में पांच साल बहुत महत्वपूर्ण है। आप छत्तीसगढ़ के रखवाले हैं, आप छत्तीसगढ़ के मालिक हैं, आपका भविष्य छत्तीसगढ़ के भविष्य के साथ जुड़ा हुआ है। 18 से 23 साल की उमरियां बहुत महत्वपूर्ण है और इसलिए मैं आपसे आग्रह कर रहा हूं कि इस छत्तीसगढ़ के मां-बाप आप हैं, छत्तीसगढ़ के रखवाले आप हैं। जैसे घर में अपने बच्चों की परवरिश 18 साल के बाद विशेष रूप से की जाती है, वैसी ही विशेष रूप से परवरिश ये 18 से 23 साल की उम्र में छत्तीसगढ़ की करने की जरूरत है।
भाइयों बहनों, और इसलिए इस बार हमें कोई गलती करने का हक नहीं है। बड़े संकल्प के साथ इस महत्वपूर्ण दौर के लिए, और जब दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी का शत प्रतिशत समर्थन आपको है, तो रमन सिंह के हाथ ऐसे मजबूत कीजिए, ऐसे मजबूत कीजिए, उनको ऐसी ताकत दीजिए कि आपके आने वाले 25 साल के सपनों की मजबूत नींव वो इन आने वाले 5 साल में रख दें, ताकि कभी आने वाली 3-4 पीढ़ी तक आपको देखना न पड़े।